हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Ashu pharmacy पर। आज हम डिस्कस करेंगे डायनापार इंजेक्शन के बारे में। Dynapar AQ इंजेक्शन सारी जानकारी मैं लेकर के आया हूँ, इसका यूज, साइड इफेक्ट और मोड ऑफ एक्शन, ये काम कैसे करता है। तो फ्रेंड्स वीडियो पे आप लोग बने रहें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि इस प्रकार की वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आता रहूं और इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो फ्रेंड्स ये एम्पुल हमारा है Dynapar AQ का एम्पुल। इसमें जो हमारा कंटेंट है वो है diclofenac seventy five M G, diclofenac पचहत्तर एम जी। तो फ्रेंड्स इसकी एम आर पी जो है तैंतीस रुपये कुछ पैसे के आसपास होती है। ये एक एम एल का एम्पुल है, इसमें seventy five M G diclofenac contain कर रहा है एक M L. Seventy five M G diclofenac इसमें कंटेंट है हमारा। तो फ्रेंड्स diclofenac जो कंटेंट है ये आपका non steroidal anti inflammatory drug है। तो friends non steroidal anti inflammatory drugs means जैसे आपका प्रेडनिसोलोन, मिथाइल प्रेडनिसोलोन, वाइसोलोन, ये सब स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लामेटरी होते हैं। और ये इटोरिकॉक्सिब, सेलिकॉक्सिब, रोफिकॉक्सिब, diclofenac, आइबुप्रोफेन, ये सब जो हमारे हैं ये नॉन स्टेरॉइडल होते हैं। तो ये नॉन स्टेरॉइडल एंटी इन्फ्लामेटरी और एनाल्जेसिक है। ये जो है हमारा प्रोस्टाग्लैंडिन को ब्लॉक करता है। इसके अगर हम मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो ये जब किसी पेशेंट को इंजेक्ट करते हैं या फिर ओरल रूप में हम किसी पेशेंट को देते हैं तो ये प्रोस्टाग्लैंडिन को ब्लॉक करता है। प्रोस्टाग्लैंडिन जो है इन्फ्लामेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जो non steroidal anti inflammatory drug होते हैं वो प्रोस्टाग्लैंडिन को ब्लॉक कर देते हैं, जिससे इन्फ्लामेशन रिड्यूस हो जाती है। तो फ्रेंड्स अब हम बात करेंगे इसको आईएम दिया जाता है या आईवी। तो फ्रेंड्स diclofenac को आप आईवी बिल्कुल भी ना दें, क्योंकि आईवी देने पे पेशेंट की डेथ तक हो सकती है। बहुत सारे इसके साइड इफ़ेक्ट हैं आईवी देने पे। तो एम्पुल पे आपको साफ-साफ लिखा रहता है आईएम यूज ओनली या फिर आईवी इन्फ्यूजन। अगर आप इसको आईवी देना चाहते हैं तो एनएस में या फिर डीएनएस में आईवी फ्लूइड में इसको मिक्स करके दिया जा सकता है, अन्यथा इसको आईएम ही प्रीफर किया जाता है। ये आईएम ही दिया जाना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करेंगे। ये नहीं कि मैंने बता दिया, मैं केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियो बनाता हूँ और एजुकेशन पर्पज़ के लिए सारे वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड होते हैं। मेरा ये नहीं कहना है कि मैं आपको बता रहा हूँ तो आप इसको ख़रीदिए मार्केट से और किसी को ठोंक दीजिए, तो ये उचित नहीं रहेगा। तो मेरी सलाह यही रहेगी कि आप लोग डॉक्टर के सलाह के बाद ही इसका इस्तेमाल करें। अब हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो फ्रेंड्स, साइड इफ़ेक्ट किसी भी इंजेक्शन को लगाने से पहले उसकी एक्सपायरी वगैरह ज़रूर चेक करनी चाहिए और इंजेक्शन की जो रख रखाव होती है उसको प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, प्रोटेक्ट फ्रॉम सनलाइट होना चाहिए, टेम्परेचर रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, तब उस इंजेक्शन का जो है रिस्पांस हमको अच्छे तरह से मिलता है। कोई भी मेडिसिन हो उसका जब आप स्टोरेज अच्छे तरह से रखेंगे, जो इस पर मेंशन्ड है उसी हिसाब से रखेंगे तो उसका रिस्पांस अच्छा मिलता है। तो अगर इसका रख रखाव में कमी आ रही है तो ये शरीर में साइड इफ़ेक्ट पैदा कर सकता है, या फिर वैसे भी कुछ पेशेंट को सेंसिटिविटी रिएक्शन होती है कुछ इंजेक्शन के प्रति, कुछ कंटेंट के प्रति, तो उससे उनकी बॉडी जो है सेंसिटिविटी प्रोड्यूस करती है, जिससे उनको रिएक्शन हो सकता है। तो इसको लगाने के बाद आपको हेडेक हो सकता है या फिर जॉइंट पेन हो सकता है, स्टमक प्रॉब्लम भी हो सकता है, नोजिया वॉमिटिंग की संभावना भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।